Hello guys, welcome back to another video. आज की में बात करेंगे SSC CGL tier 2 का जो एग्जाम हुआ है उसकी TYPING TEST के बारे में कि TYPING TEST कैसा आ रहा है और जितने भी आपके प्रीवियस वीडियो में डाउट थे वो सारे मैं क्लियर कर दूंगा आज की इस वीडियो में। प्रीवियस वीडियो में कल का जो एग्ज़ाम हुआ था 2 मार्च का, उसका रिव्यू मैंने बताया था और लगभग उसे 6000 से ज़्यादा लोगों ने व्यू किया है। उसमें भी आप देख सकते हो कॉमन डाउट जितने भी होंगे क्लियर हो जाएंगे और कमेंट भी चेक कर लेना, उसमें जितने भी कल के एस्पिरेंट थे उन्होंने भी अपना रिव्यू दिया है, तो आपको कोई भी डाउट नहीं होगा जिसका भी अपकमिंग डेज़ में एग्ज़ाम है। सो, अगर इसके ओवरऑल एग्ज़ाम की बात करें तो कल जैसा ही आया है, 2 मार्च को जैसा एग्ज़ाम हुआ है। रीजनिंग में सिटिंग अरेंजमेंट और पजल आ रही है, 5 से 6 क्वेश्चन, और इसके बाद statement and assumption, statement and conclusion के भी क्वेश्चन आ रहे हैं और 3 से 4 क्वेश्चन आ रहे हैं। इसके बाद जो कोडिंग एंड डी कोडिंग है, इसके अलावा सिलोक्स है, ब्लड रिलेशन है, इसके भी क्वेश्चन आ रहे हैं जो क्या कल जैसा था। डाइस, कैलेंडर और क्लोज के आज भी क्वेश्चन नहीं आए हैं। जो मैथ का सेक्शन है कल जैसा ही है, अर्थमेटिक थोड़ी ज़्यादा पूछी जा रही है, एडवांस थोड़ी कम, यानी कि 60% और 40% का रेशो रह रहा है। अर्थमेटिक में 3 से 4 क्वेश्चन थोड़े डिफिकल्ट हैं, बाकी सारे आसान हैं। जो एडवांस है वो फार्मूला बेस ही आ रही है, तो सारे फार्मूले वगैरह आप अच्छी तरह करके जाना ताकि आपको कोई भी परेशानी ना हो। प्रोबेबिलिटी, परमुटेशन एंड कम्बिनेशन से भी क्वेश्चन आ रहे हैं। हाइट एंड डिस्टेंस के 2 क्वेश्चन आए हैं आज के शिफ्ट में। ट्रिग्नोमेट्री का एक क्वेश्चन आया है जिसमें ऑप्शन बताना था कौन सा सही है कौन सा गलत है। अलजेब्रा से एक क्वेश्चन आया है और इसके बाद ज्योमेट्री से भी क्वेश्चन आ रहे हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक थे। इंग्लिश में पैरा जो पैसेज था उस थोड़ा लेंदी आया था। क्लोज टेस्ट के 4 क्वेश्चन आए थे। एक्टिवाइज, पैसिवाइज, डायरेक्ट इनडायरेक्ट से 4 से 5 क्वेश्चन आए थे और antonym, synonym, one word substitution सभी से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आप देख लेना, इस वीडियो में मैं ज़्यादा नहीं बात करूंगा क्योंकि ये TYPING TEST का वीडियो है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इसे Subscribe कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, एग्जाम से रिलेटेड सभी अपडेट मिलने लगेगी और थोड़ा चैनल को सपोर्ट भी हो जाएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले जो क्वेरी है स्टूडेंट के बीच में कि ये बहुत से को यही नहीं पता है कि इसका जो है आपको पेपर मिलेगा और टाइपिंग करना होगा या नहीं। देखिए ये ऑनलाइन ही एग्ज़ाम होगा। ऊपर की विंडो में आपको पैरा दिखाई देगा और नीचे की विंडो में आपको ऐसे टाइप करना होगा, ठीक है। तो इसमें पेपर नहीं मिलता है, पेपर शीट नहीं मिलता है, ऑनलाइन है, सॉफ्टवेयर पे होगा एग्ज़ाम, तो ये डाउट नहीं होना चाहिए। इसके बाद जो इसका पैरा है बिल्कुल सिंपल ही आ रहा है, कोई भी उसमें कैरेक्टर नहीं है, जैसे एट द रेट हो गया, डॉलर का साइन हो गया, ऐसा कोई भी कैरेक्टर नहीं आ रहा है। डबल इन्वर्टेड कोमा भी देखने को नहीं मिल रहा है, कोमा आ रहा है और ये वाला आ रहा है, तो इन पे ही बेस सारा पैसेज हो जा रहा है, बिल्कुल सिंपल आ रहा है, एक पैरा आ रहा है, तो इसमें कोई भी ज़्यादा डिफ़िकल्टी की बात नहीं है। और बहुत से स्टूडेंट क्या कर रहे हैं, जब उनका पैरा फिनिश हो जा रहा है, क्योंकि उनकी स्पीड ज़्यादा है, यहाँ से वो टाइप करते करते यहाँ तक कर ले रहे हैं और 15 मिनट का एग्ज़ाम है, तो ये सपोज़ अगर 11 मिनट में कर लिया तो 4 मिनट बचे, तो उसमें क्या कर रहे हैं, वो दोबारा टाइप कर दे रहे हैं इसे ही। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। एक बार आपका टाइपिंग हो जाए, तो अगर चार मिनट या तीन मिनट बचे तो उसे रीचेक कर लेना अच्छी तरह कि कोई एरर नहीं है, कोई लाइन तो नहीं छूट गई है आपसे। कल के एग्ज़ाम में ऐसा हो रहा था पूरा कंप्लीट टू थाउज़ेंड की स्ट्रोक आ रही है, उसमें से जो है किसी ने नाइनटीन हंड्रेड कर रखे और एटीन हंड्रेड कर रखा है। तो उनसे क्या हो रहा था कि एक और उनका टाइम भी बच रहा था दो मिनट तो उनसे क्या हुआ, एक लाइन छूट गई होगी। तो ऐसा नहीं करना है आपको, लाइन बिल्कुल आराम से चेक करते हुए करना है ताकि आपसे एरर कम से कम हो और कोई लाइन ना छूटे। एक लाइन छूटने का मतलब है बहुत सारा एरर काउंट हो जाएगा और ये फुल मिस्टेक में काउंट होगा। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है और कभी भी दोबारा ना टाइप करें। जब आप, आपका एग्ज़ाम क्लोज हो जाए तो उसे चेक कर लें अच्छी तरह, कुछ गलती हो करेक्ट कर दो, वरना ऐसे ही रहो, ऑटोमेटिक वो सबमिट हो जाएगा। ठीक है, ये डाउट था। इसके बाद टाइपिंग इंग्लिश में हो रही है वहाँ पे, बाय डिफ़ॉल्ट आएगी। हिंदी में भी कर सकते हो, एक से बात हुई थी तो उसने बताया ऑप्शन था लेकिन उसे कंफर्म नहीं था, लेकिन मोस्टली ये इंग्लिश का ही वहाँ पे आ रहा था। मैक्सिमम स्टूडेंट के 1900 जो 1900 की डिप्रेंस डी की डिप्रेशन हो रहे थे टोटल, इसमें आपको पता है 2000 की स्ट्रोक आ रहे हैं, की डिप्रेशन आ रहे हैं, उसमें लगभग इतना ही आ रहा है हर एग्ज़ाम में। और उसमें से आपको पता है अगर आपके 100 गलत हो गए तो पाँच परसेंट एरर हो जाएगी, ठीक है, दो सौ पे पाँच परसेंट एरर होगी, यानी कि उन्नीस सौ है तो कितना एरर हो गया आपका, ढाई सौ, ढाई परसेंट एरर हो गया, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, बिल्कुल सेफ हो आप। तो ऐसे आप पता कर सकते हो। और आज इस वीडियो में जो भी आज का एग्ज़ाम हुआ है जिसका भी वो देख रहे हैं तो वो कमेंट में ज़रूर बताएंगे कि कितना उन्होंने की स्ट्रोक किया है और क्या-क्या उन्हें डिफ़िकल्टी आई है। वैसे तो बिल्कुल सिंपल ही पैरा आ रहा है, कोई डिफ़िकल्टी नहीं होगी। जो पेपर का फ़ॉन्ट साइज़ है आपको पता है बिल्कुल नॉर्मल आ रहा है, ज़्यादा छोटा नहीं आ रहा है, बिल्कुल विजिबल है, ईजी आ रहा है, ठीक है। तो इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। कीबोर्ड वहाँ पे सही आ रहा है क्योंकि सारे एग्ज़ाम अब डिग्री कॉलेज में या इंजीनियरिंग कॉलेज में होते हैं ये वाले, तो वहाँ पे पहले से लैब होती है और की वगैरह सही चलती है। देखिए इसमें प्रोसेस क्या होगा, सबसे पहले आप जब एंटर करोगे तो आपका बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद 10 मिनट का मॉक टेस्ट दोगे आप, जिसमें आप कीबोर्ड वगैरह चेक करोगे, ठीक है। तो ये 10 मिनट का टेस्ट दोगे, उसके बाद ये फिनिश हो जाएगा, तो 3 मिनट आपको रेस्ट मिलेगा। इसमें आपको मदर नेम वहाँ पे लिखना होगा शायद, और उसके बाद 15 मिनट का जो ओरिजिनल आपका टाइपिंग है वो स्टार्ट हो जाएगा, ये ऑटोमेटिक होगा, ठीक है। आपको कोई की नहीं प्रेस करनी होगी, ये टाइम ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें आपको आपका कंप्लीट करना है, ठीक है। तो ऐसा इसका प्रोसेस है। और, और कोई भी डाउट है किसी भी स्टूडेंट का तो कमेंट में पूछ लेना। और एक बात और है, बैक स्पेस अलाउ है इसमें, जो एरो की है वो भी अलाउ है, माउस का भी यूज़ अलाउ है, और जो, जो लेटर हैं ऐसे हाईलाइट होता है ना वो नहीं है, हाईलाइट नहीं होगा इसमें, बिल्कुल सिंपल ही आएगा, ठीक है। जैसे ऑल इज़ वेल है तो ऐसे ही आएगा, हाईलाइट नहीं होगा कि अगर ये टाइप कर रहे हो तो हाईलाइट होगा, ऐसा नहीं होगा, नॉर्मल आएगा, ठीक है। सो आज की वीडियो में इतना ही, थैंक यू गाइस.